हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube channel fit ITI पे। और आज की क्लास में हम लोग diesel mechanic की अगली कड़ी में यानी कि अगली सीरीज़ में आगे बढ़ेंगे। तो इस क्लास को देखने से पहले जिन बच्चों ने इसके पीछे की क्लास को देखा होगा वो एक बार अपने मन में, ध्यान में उस क्लास का रिवीजन करेंगे और सोचेंगे कि हमने पिछली क्लास में क्या-क्या चीज़ें पढ़ा है। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूँ, आशा करता हूँ कि आप लोग प्लेलिस्ट हमारी जो है चैनल पे जो बनी हुई है उसको अच्छे से फॉलो कर रहे होंगे और उस प्लेलिस्ट के हिसाब से वीडियोस देख रहे होंगे। वीडियोस कहना उचित नहीं रहेगा, क्लास है ये, तो क्लास को आप लोग सीरियल बाय सीरियल देख रहे होंगे। ठीक है, तो इसके पीछे की क्लास आपने देखा होगा, हमने इंजन के क्लासिफिकेशन के बारे में बताया, इंजन का इतिहास बताया कि इंजन कैसे कैसे आपका जो है आज ऐसा इंजन जो आप देख रहे हैं उसका निर्माण कब से लेकर के कैसे कैसे उसमें जो है स्टेप बाय स्टेप वो बढ़ता चला गया। उसके साथ में हमने आपको इंजन को बांटने के अलग-अलग विधियां बताई थी कि किन किन तरीके से किन किन बेसिस पे जो है इंजन को बांटा गया है। जैसे इंसानों को बांट देते हैं लोग लिंग के आधार पर, जन्म धर्म के आधार पर, जाति के आधार पर, लंबाई चौड़ाई के आधार पर कि ये मोटा है ये पतला है, वो थिकनेस के आधार पर, लंबाई के आधार पर छोटा है बड़ा है, इस टाइप से। उसी प्रकार से इंजन में होता है, अलग अलग लोग जो है वो क्लासीफाई करते हैं। बट हमको मेजर फैक्टर ये ध्यान में रखना है कि डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, कंप्रेशन इग्निशन इंजन और स्पार्क इग्निशन इंजन। ठीक है, स्पार्क इग्निशन इंजन क्या रहेगा, पेट्रोल इंजन रहेगा। कंप्रेशन इग्निशन इंजन आपका क्या रहेगा, डीजल इंजन रहेगा। ये दो क्लासिफिकेशन को ध्यान में रखना है। और स्ट्रोक के आधार पर जो मैंने आपको बताया था, तो टू स्ट्रोक इंजन और फोर स्ट्रोक इंजन, यही इंजन सारे आपके चलने वाले हैं। तो आज जो हम लोग देखने वाले हैं, क्या देखने वाले हैं, इंजन के अवयवों का परिचय, है ना, या इंजन के प्रमुख भाग या इंजन के प्रमुख तत्व या इंजन के कंपोनेंट या इंजन में यूज होने वाले एलिमेंट, ये चीजें हम देख रहे हैं। तो आप हेडिंग कुछ भी डालेंगे, बट जो भी चीजें इंजन में लगी होती हैं वो मैंने फिगर में यहाँ बनाया, अभी हम लोग अच्छे से डिटेल में चर्चा करेंगे। देखिए, इंजन अगर आप किसी बाइक में, किसी कार में, किसी ट्रैक्टर में, किसी आ, बड़े जेसीबी में, कहीं भी जहां भी इंजन का आपने उपयोग किया है, इंजन लगा है किसी वाहन में अगर, और आप उसको बाहर से देखेंगे तो बाहर से आपको ये सारी संरचना नहीं दिखाई देगी। बाहर से जो आपको दिखाई देगा वो क्या दिखाई देगा, इंजन ब्लॉक। क्या दिखाई देगा, इंजन ब्लॉक। इंजन सिलेंडर भी नहीं दिखाई देता है। ठीक है, कुछ लोग सोचते हैं कि इंजन सिलेंडर तो बाहर होता है, उसके अंदर ये सारी क्रियाएं होती हैं, तो इंजन सिलेंडर भी हमको देखने को नहीं मिलता है। इसलिए सबसे पहले आपको क्या जानना चाहिए, इंजन ब्लॉक।
हेडिंग डाल लीजिए इंजन ब्लॉक, ठीक है। मैं इंग्लिश में बोल रहा हूं इंजन ब्लॉक, हिंदी में भी आप इसको यही बोलेंगे, ठीक है। अब देखिए इंजन ब्लॉक क्या होता है। इंजन ब्लॉक एक ऐसा आधार है, एक ऐसा बेस है जिसमें आपका ये सिलेंडर हो गया, सिलेंडर के साथ साथ जो आपकी वाल्व लगे हुए हैं और जो छोटे छोटे सारे एलिमेंट होते हैं। जैसे आप घर बनाते हैं तो घर बनाने से पहले आपको जमीन का यानी कि अर्थ का, भूमि का एक बेस चाहिए, आधार चाहिए कि भाई आप घर बनाओगे कहाँ, है ना। तो उसी प्रकार से आपको क्या करना है कि इंजन का जो बेस होता है, इंजन का जो आधार होता है, वो किस पे होता है, आपका इंजन ब्लॉक में होता है। तो लिखेंगे आप इसको, यह इंजन को आधार देता है, है ना, यानी कि इंजन का बेस होता है ये, ठीक है। वाहन में, वाहन में लगे किसी इंजन को बाहर से देखने पर, बाहर से देखने पर जो संरचना हमें दिखाई देती है वह इंजन ब्लॉक कहलाता है, ब्लॉक कहलाता है। अब देखिए ये इंजन ब्लॉक जो है वो बनाते कैसे हैं हम लोग। इंजन ब्लॉक जैसे आपने सुना होगा कि सिंगल सिलेंडर इंजन है ये, या सिंगल पिस्टन का ट्रैक्टर है, तीन पिस्टन का ट्रैक्टर है ये बोलते हैं ना। तो मल्टी सिलेंडर, आपको सिलेंडर के आधार पे बांटना है क्योंकि आप इंजीनियर हो, आप मैकेनिक हो, आपको पिस्टन के आधार पे नहीं, आपको सिलेंडर के आधार पे बोलना है। जो ग्रामीण इलाकों में है या फिर कहीं भी ट्रैक्टर लेने जाएगा तो बोल देगा कि हमको तीन पिस्टन का ट्रैक्टर चाहिए, तो पिस्टन नहीं, आपको सिलेंडर के आधार पे मैंने क्लासिफिकेशन बताया था कि एक क्या होगा, या तो सिंगल सिलेंडर इंजन होगा और एक से अधिक सिलेंडर जिसमें लग जाएंगे तो वो मल्टी सिलेंडर हो जाएगा। अब चार सिलेंडर होंगे तो पिस्टन भी उसमें चार ही लगा होगा, ठीक है। ये मोटे मोटे तौर पे आपको समझना है। ये क्या कहलाता है, इंजन ब्लॉक कहलाता है। इसको ढलाई करके बनाया जाता है, ढलाई करके बनाया जाता है। अब ढलाई क्या है? ढलाई क्या है? कास्टिंग इसको बोलते हैं इंग्लिश में। जैसे आपने देखा होगा कि जो चेहरे के मुखौटे बनाए जाते हैं वो कास्टिंग के थ्रू ही बनाए जाते हैं। उसमें होता ऐसा है कि आपके पास एक पैमाना पहले से बना होता है, लोहे का आपको मुखौटा बनाना है तो आप लोहा पिघला करके उस सांचे में डाल देंगे तो उस सांचे के चारों तरफ फैल जाएगा। लोहा पिघला हुआ है, पानी जैसा बह रहा है वो, कुछ देर बाद वो ठंडा होकर सूख जाएगा, उसको आप निकालोगे तो वो आपका क्या रहेगा, वो आप बोलोगे कि आप वो मुखौटा ढलाई से आपने बनाया है, कास्टिंग करके बनाया है। तो इंजन जब बनाते हैं हम लोग तो इंजन से पहले क्या करते हैं, अगर इंजन ब्लॉक हमको बनाना है और उसमें क्या करना है, यहाँ पे एक संरचना कटिंग करनी, यहाँ पे कट करना है, यहाँ पे थोड़ा सा गोला बनाना है, जिस टाइप को आपको बनाना है उस प्रकार से पहले से आपको सांचा बनाना है और बाद में इसको क्या करना है, ढलाई कर देना है। इसमें हमको क्या कर देना है, पोर कर देना है मेटल। कौन सा मेटल? तो मेटल होगा कास्ट आयरन। क्या होता है इसका हिंदी? ढलवा लोहा। ढलवा लोहा ये कैसा होता है? भंगुर होता है। इसका नेचर कैसा होता है? भंगुर होता है। अगर सिलेंडर ब्लॉक जो है कभी आप फेंकोगे तेजी से तो वो टूट जाएगा टुकड़ों में, ठीक है। तो ढलवा लोहा का बना होता है या किसका बना होता है डियर? एल्यूमिनियम एलॉय का। एल्यूमिनियम एलॉय, एलॉय का मतलब क्या होता है? मिक्सचर। तो एल्यूमिनियम के साथ छोटे मोटे कुछ तत्वों को और मिला दिया जाता है जिससे इसकी मैकेनिकल प्रॉपर्टी बढ़ जाए, ठीक है। इसलिए जो है इसमें कुछ एलॉय मिला दिए जाते हैं। एलॉय का मतलब है कि और दो चार चीजों का मिश्रण कर दिया जाता है, लेकिन मेन कंपोनेंट जो होता है वो एल्यूमिनियम होता है। इतनी बात आपको समझ में आई इंजन ब्लॉक के बारे में। अब जो इंजन ब्लॉक होता है, इसी इंजन ब्लॉक में आपका नट बोल्ट कसने के लिए क्या रहेगा, होल बने रहेंगे। स्टड से जो है उनको कसा जाता है, किसको, उसी में इंजन को फिट कर दिया जाता है। अब जो इंजन ब्लॉक होता है वो जो है दो पार्ट में होता है, एक तो बॉटम पार्ट होता है और एक क्या पार्ट होता है, हेड पार्ट होता है, यानी कि सिर, खोपड़ी, है ना। मैं आपको दिखाता हूं कि इंजन जो है वो कैसा होता है। अभी ये जो आपके सामने दिख रहा है ये क्या है, ये पूरा ब्लॉक है, ये पूरा ब्लॉक है, ये नीचे वाला हिस्सा है। अब मैं जो बता रहा हूं ऊपर वाला हिस्सा, तो वो क्या होता है, हेड होता है, यानी कि कैप होता है, ठीक है। तो ये क्या हुआ आपका, ये आपका ब्लॉक हो गया। इस, ये आप इसको हाथ से मारेंगे तो यहाँ पे समझ में आएगा कि ये कास्ट आयरन का बना है। अगर मैं इसको यहाँ से जमीन पे फेंकूंगा तो ये क्या हो जाएगा, टूट जाएगा। तो ये नीचे वाला पार्ट हो गया। आप देख रहे हैं कि इसमें अलग अलग संरचनाएं बनी है, अलग अलग यहाँ पे स्टड से कसने के लिए बना हुआ है, क्योंकि बहुत वाइब्रेशन होता है ना जब पिस्टन चलता है तेजी से, तो तभी तो आपकी गाड़ी आगे बढ़ेगी। तो इसको कसने के लिए यहाँ पे स्टड, स्टड का मतलब होता है कि ऐसा बोल्ट जिसमें दोनों सिरों पर क्या हो, चूड़ियां कटी हों।
एक बोल्ट आपने देखा होगा कि एक तरफ जो है वो आ, बना होता है कि आपकी कैप बनी होती है, लेकिन स्टड में दोनों साइड जो है वो चूड़ियाँ कटी होती है, पूरा फ्लैट होता है, वो चूड़ी कटी होती है। तो ये क्या हो गया आपका बॉटम पार्ट हो गया। अब इसके ऊपर आपने पिस्टन इसमें डाल देना है हमको, और भी जो इसमें एसेसरीज लगनी है वो डाल देना है, और ऊपर से क्या करना है हमको कैप लगा देना है। तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, सिलेंडर हेड बोलते हैं, ठीक है। तो अब ध्यान से देखिएगा, इसका जो हमने आपको दो पार्ट बताया, तो ऊपर वाला हेड क्या होगा, वो कैपिंग का काम करेगा, और नीचे वाला जो बॉटम पार्ट हुआ वो क्या है मैंने आपको दिखाई दिया है। तो कभी आपसे पूछेगा ये सवाल तो आपको ये समझना है कि आपको दो पार्ट में होता है, ठीक है। बाकी मैंने मटेरियल बता दिया, इंजन ब्लॉक के बारे में बस इतनी ही चीजें आपसे पूछी जाएंगी, ठीक है। उसके बाद अब क्या बचा आपका, बहुत सारी चीजें हैं इसमें। अब हम लोग देख लेते हैं पिस्टन, मेन मेन चीजें देखेंगे। जैसे आप सिलेंडर देख लेते हैं, ठीक है, सिलेंडर देख लेते हैं, सिलेंडर के बाद पिस्टन देखते हैं। अभी हम लोग इसकी वर्किंग प्रणाली नहीं देख रहे हैं, ठीक है। तो अभी कमेंट आप लोग ये मत करना कि सर ये कैसे काम करता है हमको समझ में नहीं। अभी तो हम लोग जस्ट परिचय देख रहे हैं ना कि इसका परिचय क्या है, ये क्या भाई ये फोटो बना हुआ है तो इसमें क्या नाम है इसका, कोई आपको दिखा के पूछ ले तो आप बता पाओगे भैया इसका नाम ये है। तो अभी जस्ट परिचय परिचित हम लोग हो रहे हैं। अभी हम लोग सिलेंडर ब्लॉक के बारे में, सिलेंडर के बारे में बहुत डिटेल में एक एक चैप्टर है अलग से इसमें, तो आगे क्लासेस होंगी, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्या देख लेते हैं, सिलेंडर। सिलेंडर सिलेंडर क्या होता है? सिलेंडर अभी जस्ट आप इतना समझिए कि एक खोखला पात्र होता है, होलो होता है। होलो का मतलब है कि जिसे सिलेंडर आपने देखा है गोलाकार, मैं आपको दिखा रहा हूं सिलेंडर, ये जो आपको ये इसमें दिख रहा है ये क्या है आपका सिलेंडर है। ये आप देखिए ध्यान से, ये क्या है आपका सिलेंडर है, जो बीच में आपको होल दिख रहा है ये सिलेंडर हो गया। तो सिलेंडर क्या होता है, खोखला पात्र होता है। इसमें जो है पिस्टन को रेसिप्रोकेटिंग मोशन करने के लिए जो है वो स्पेस दिया जाता है, ठीक है। तो क्या लिखेंगे आप, यह एक खोखला पात्र होता है। सिलेंडर की संरचना पिस्टन के अनुसार बनाई जाती है, जिससे पिस्टन सिलेंडर में रेसिप्रोकेटिंग का मतलब क्या होता है, पश्चाग्र। मैं हिंदी बहुत कोशिश करूंगा कि जितनी हमसे समझ में आए हिंदी, क्योंकि मैंने इंग्लिश में पढ़ा है, mechanical सब्जेक्ट हैं ये सारे। तो पश्चाग्र इसको बोलते हैं, इसकी इंग्लिश क्या होती है, रेसिप्रोकेटिंग मोशन, ठीक है।
पश्चाग्र गति कर सके। क्लियर है? ये समझ में आया? चलिए, ये क्या हो गया आपका? सिलेंडर हो गया। ठीक है, इंजन सिलेंडर आपका क्या होता है? यह एक खोखला पात्र होता है। सिलेंडर की संरचना पिस्टन के अनुसार की बनाई जाती है, जिससे पिस्टन सिलेंडर में पश्चाग्र गति कर सके। और इसका आकार कैसा होता है? गोलाकार सिलेंडर सिलेंडर जैसा, ठीक है, जैसा आपका खाना बनाने वाला सिलेंडर होता है, गोला होता है, ठीक है, क्योंकि पिस्टन की भी जो है वो होती है मूवमेंट, वो गोलाकार होती है। बाकी जो भी अलग अलग टाइप्स हैं जो हम लोग सिलेंडर पढ़ेंगे तो वहां पे देखेंगे, ठीक है। तो ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है, ये यहां से यहां तक, ये क्या है आपका? सिलेंडर हो गया। ये क्या है आपका? ये सिलेंडर है। क्लियर है? चलिए अब हम लोग क्या देख लेते हैं, पिस्टन। पिस्टन क्या है भाई? तो देखिए पिस्टन के बारे में जो सबसे पहला सवाल पूछा जाता है कि पिस्टन जो है वो किस धातु का बनाया जाता है, यानी कि किस मटेरियल का बना होता है। तो जो पिस्टन होता है वो आपका एल्यूमिनियम का बना होता है। क्यों एल्यूमिनियम का बना होता है? एल्यूमिनियम बहुत हल्का होता है। मैं आपको उदाहरण के लिए बता रहा हूं कि आपके घर में खाना बनता होगा, आप कहीं रूम में पटना में पढ़ रहे होंगे, इलाहाबाद में पढ़ रहे होंगे, कोलकाता में पढ़ रहे होंगे, दिल्ली पढ़ रहे होंगे, जहां भी आप पढ़ रहे हैं, आपके रूम पे कड़ाही होगी। आपके यहाँ नहीं तो आप किसी दोस्त के यहाँ जाइएगा, तो एक कड़ाही ऐसी होती है जिसका वजन बहुत भारी होता है, जो स्टील की बनी होती है। एक कढ़ाई होती है एल्यूमिनियम की, वो बहुत ही हल्की होती है, क्योंकि एल्यूमिनियम क्या है, एक बहुत ही हल्की धातु है। अब पिस्टन जो है हम बनाते हैं तो वो एल्यूमिनियम से बनाते हैं, एल्यूमिनियम। क्यों भैया एल्यूमिनियम से बनाते हैं? क्योंकि एल्यूमिनियम बहुत हल्का होता है। और ध्यान से देखिएगा, पिस्टन जो है आपका ये है, ये आपका पिस्टन है, बहुत हल्का है ये। ये आपको दिख रहा होगा कि यार ये लोहे जैसी संरचना बहुत भारी होगी, बहुत हल्का है, अनएक्सपेक्टेड। जब मैंने इसको हाथ से छुआ तो मैंने इतना भी सोचा नहीं था कि इतना हल्का होगा। क्यों हल्का होता है? क्योंकि इसको ऊपर नीचे मोशन करना है, तो ऊपर नीचे मोशन करने के लिए बहुत भारी लगा देंगे तो उठबे नहीं करेगा, ये उठेगा ही नहीं, उठा ही नहीं पाएगा। तो जब पिस्टन नहीं चलेगा तो गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी, ठीक है। तो ये क्या है आपका पिस्टन हो गया। ये किसका बना होगा? एल्यूमिनियम का बना होगा। ये भी आप क्या कहेंगे कि ये भी जो है पिस्टन क्या होता है, पिस्टन आप लिखेंगे गति की पहली कड़ी या लिंक। क्या होता है? पिस्टन होता है।
इस लाइन का मतलब क्या है कि इंजन में, इंजन क्या होता है, गति करता है। इंजन, इंजन से हमको क्या चाहिए, मोशन चाहिए। तो जो सबसे पहला मोशन वाला पार्ट होता है जो अनुभूत करता है मोशन का, वो पिस्टन ही करता है सबसे पहले। तो अगर गति कहीं से स्टार्ट होगी, जैसे ही आपने गाड़ी स्टार्ट की, सेल्फ आपने दबाया, तो जो सबसे पहले गति पाएगा वो पिस्टन को गति मिलेगी। फिर पिस्टन अपनी गति को क्या करता है, कनेक्टिंग रॉड को देता है। फिर कनेक्टिंग रॉड किसको देता है, क्रैंक शाफ्ट को देता है। फिर क्रैंक शाफ्ट किसको देता है, क्रैंक को देता है। फिर वहाँ से आपकी शाफ्ट लगी होती है और आपके जो है आगे ऑटोमोबाइल वाले सेक्शन में आपके व्हील तक पहुँचता है। तो जो सबसे पहली लिंक होती है मोशन की, वो कौन है आपका, पिस्टन ही है। तो पिस्टन के बारे में इतनी सी बात आपको समझना है कि जो है आ, क्या होता है, ये लिंक पिस्टन होता है, गति की पहली कड़ी या लिंक, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका, पिस्टन हो गया। ये किसका बना रहेगा, एल्यूमिनियम का बना रहेगा। चलिए अब ये हमने आपको बता दिया, ये सिलेंडर वाला पार्ट हो गया, हो गया ना। अरे भाई ये मैंने आपको ओरिजिनल दिखाया कि ये वाला पार्ट क्या हो गया, सिलेंडर हो गया। अब देखिए ये क्या हो गया, पिस्टन हो गया। मैंने यहाँ पे अच्छे से बहुत बढ़िया से लिखा हुआ भी है कि ये पिस्टन हो गया भैया। अब देखिए ये जो जगह बच रही है सर, यहाँ आप देख रहे हैं, ये क्या है, जगह जो बच रही है ये क्या है, ये क्यों जगह बची हुई है, यहाँ खाली स्थान है, यही मेन जो है आपका, यहीं पे ऊर्जा बनती है। तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, कंबशन चैम्बर, है ना, दहन कक्ष। ये में क्या बोलते हैं इसको, दहन कक्ष, कंबशन चैम्बर। तो देखिए कंबशन चैम्बर क्या होता है, ईंधन का जब हम लोग इनपुट लेते हैं, यानी कि हमको ईंधन तो भेजना ही है इंजन में, चाहे पेट्रोल भेजिए चाहे आप डीजल भेजिए, तो जो ईंधन का जो सप्लाई होता है वो कंबशन चैम्बर में आने के बाद ही क्या होता है, यहाँ पे हम लोग उसको हीट देते हैं या स्पार्क देते हैं, और यहीं पे ईंधन की जो केमिकल एनर्जी होती है वो किसमें कन्वर्ट होती है, आपकी हीट एनर्जी में। तो मैंने आपको स्टार्टिंग में फर्स्ट लेक्चर में बताया था कि जो फ्यूल की केमिकल यानी कि ईंधन की रासायनिक ऊर्जा ऊष्मा ऊर्जा में, ऊष्मा ऊर्जा में यहीं पर बदलती है, बदलती है। अर्थात ईंधन को इसी कक्ष में जलाया जाता है। समझ में आ गया? इंजन जो आपका गर्म हो जाता है चलते चलते, तो गर्म होता है तो मतलब कहीं ना कहीं हीट बन रही होगी, तो वो ये वाला पार्ट होता है। समझ में आ गया ये बात? ये क्या होता है? दहन कक्ष या कंबशन चैम्बर होता है। ठीक है, अब क्या बचा आपका? अब आपका बचा हुआ है वाल्व। वाल्व क्या है? इसको रफ कर दें, इसको मिटा रहे हैं, आप लोग स्क्रीनशॉट वगैरह ले लीजिएगा। मैं कुछ सेकंड के लिए यहाँ से हट रहा हूँ। ठीक है, अब क्या है आपका? वाल्व है, है ना? वाल्व, वाल्व को क्या बोलते हैं हम लोग? द्वार बोल सकते हैं, गेट बोल सकते हैं आप। ठीक है, तो वाल्व भी आपके दो प्रकार के होते हैं। वाल्व कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं। चलिए, वाल्व, वाल्व क्या है? देखिए वाल्व दो प्रकार के होते हैं। एक तो इनलेट वाल्व होगा यानी कि प्रवेश द्वार होगा, एक क्या होगा? आउटलेट वाल्व का मतलब क्या होता है? निकास द्वार। ये प्रवेश द्वार हो गया, वो निकास द्वार हो गया। तो जो इनलेट वाल्व होता है ना, ये क्या होता है? ये खोलता है रास्ता। पहले तो रास्ता बंद रहता है, जब इंजन को जरूरत होती है, जैसे आपका मुंह है ना, आपका मुंह ये क्या है? खाने के लिए है। तो जब आपको जरूरत होगी तब ना आप मुंह खोलोगे कि हमेशा आप ऐसे मुंह खोल के बैठे रहेंगे तो दिक्कत हो जाएगी ना, आपको लोग पागल समझेंगे। तो देखिए ये क्या है? इनलेट वाल्व है। तो वाल्व समय समय पर खुलता है, ऐसा नहीं कि हमेशा खुला रहेगा। तो ये क्या करता है? ईंधन को जब आना होता है तो रास्ता देता है। उसके बाद यहाँ पे क्या होता है, इसकी वाल्व की मैकेनिज्म हम लोग आगे पढ़ेंगे, वो जो है फिर उसको एडजस्ट कर लेता है। तो वाल्व का काम क्या होता है? वाल्व कितने प्रकार का होता है? यह दो प्रकार का होता है। होता है कौन कौन सा? प्रवेश द्वार और निकास द्वार। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं हम लोग? एग्जिट वाल्व। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? इनलेट वाल्व। तो देखिए प्रवेश द्वार क्या करता है आपका, मैं यहीं पे आपको बता रहा हूं, ये क्या करता है? ईंधन को दहन कक्ष में कक्ष में आने के लिए अनुमति या रास्ता होता है। क्या है ये? ईंधन को जो है वो दहन कक्ष में आने के लिए अनुमति देता है या रास्ता होता है, ये वाल्व होता है। कौन सा? इनलेट वाल्व, यानी कि प्रवेश द्वार। अब निकास द्वार क्या करता है कि ईंधन यहाँ पे आएगा भाई, ये हम लोग कार्यप्रणाली आगे समझ लेंगे बहुत बढ़िया से। ईंधन यहाँ से आपने दिया, ईंधन आया, यहाँ पे जला, अब जलने के बाद उसका धुआं भी तो निकलेगा, तो धुआं कहाँ से निकलेगा? आपके आउटलेट वाल्व से। तो वो क्या करता है, ये ये इंश्योर करता है कि कब हमको खुलना है, ये जान जाता है। वो कैसे काम करता है, वो कैम फॉलोअर पे काम करता है, कैम शाफ्ट होती है और वो कैम शाफ्ट जुड़ी होती है आपके क्रैंक शाफ्ट से। तो जैसे जैसे आपके इंजन की गति होती है तो वहाँ पे कैम और फॉलोअर लगे होते हैं। कैम फॉलोअर अभी सुनने में लग रहा होगा कि क्या है, आगे हम लोग चर्चा कर लेंगे। तो अपने हिसाब से सेट रहता है कि कितने देर में उसको खुलना है। तो यहाँ पे क्या होता है, कैम लगी होती है, वो फट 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 ऊपर नीचे क्या करती है, इसको खोलती रहती है अलग अलग टाइम पे, ठीक है। कब इसको खोलना है, कब उसको खोलना है, वो वाल्व टाइमिंग हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो निकास द्वार क्या करता है, जले हुए ईंधन के धूम्र को, है ना, यानी कि धुएं को निष्कासित करता है, निष्कासित करता है। क्या करता है ये? जला हुआ जो ईंधन है वो आपका कब बाहर निकलना है, निष्कासित करता है। अब क्या आता है आपका मैनिफोल्ड, ये भी आपसे पूछा जाता है। मैनिफोल्ड, मैनिफोल्ड क्या है भाई? ये बताइए कि यहाँ पे जो है ईंधन आना है, तो यहाँ पे ईंधन क्या बिना किसी पाइप के, बिना किसी रास्ते के आ जाएगा? नहीं आएगा ना, तो कुछ ना कुछ तो रास्ता चाहिए। तो ये जो आपको रास्ता दिख रहा है, ये रास्ता एक पाइप होती है ना, तेल जो है वो टंकी में आप भरवाते हैं बाइक में, तो वहां से एक पाइप लगी होती है, लगी होती है ना, वो पाइप से जो है तेल आता है कार्बोरेटर में। फिर कार्बोरेटर से क्या होता है आपका मैनिफोल्ड लगा होता है, एक पाइप लगी होती है, वहां से हवा और पेट्रोल मिक्सचर होकर के यहाँ पे इस पाइप के द्वारा आते हैं। तो इसी पाइप को ही क्या बोलते हैं हम लोग, मैनिफोल्ड बोलते हैं। अब ये मैनिफोल्ड भी दो प्रकार का हो जाएगा, ले आने वाली फ्यूल मैनिफोल्ड रहेगी तो इनलेट मैनिफोल्ड हो जाएगा, है ना, और बाहर निकालने वाली पाइप, भाई पाइप लगेगी वो कहाँ जुड़ेगी आपकी, वो एग्जॉस्ट से जुड़ेगी, साइलेंसर से जुड़ेगी। आपकी बाइक में जो साइलेंसर लगा होता है तो ये वाल्व में डायरेक्ट आके साइलेंसर नहीं फिट कर देना है, वाल्व से एक पाइप निकलेगी, वो पाइप जा करके टेढ़ी मेढ़ी मुड़ते हुए तब आपके एग्जॉस्ट में जहां आपका साइलेंसर होता है वहां पे लगी होती है। तो वो क्या होता है, वो मैनिफोल्ड होता है, तो वो आउटलेट मैनिफोल्ड हो गया, ठीक है। तो प्रवेश मैनिफोल्ड और आउटलेट मैनिफोल्ड, ये भी क्या क्या होगा, इनलेट मैनिफोल्ड और दूसरा नंबर क्या होता है? आउटलेट मैनिफोल्ड। ठीक है, तो ये मैंने बता दिया है, आप लिख लेना भाई। इनलेट मैनिफोल्ड क्या होता है? ईंधन को ले आने के लिए वाल्व तक पाइप या रास्ता होता है। ठीक है, ईंधन को कंबस्चन चैम्बर तक ले आने के लिए या वाल्व तक ले आने के लिए, कंबस्चन चैम्बर से पहले आपको वाल्व से गुजरना पड़ेगा, लेकिन ईंधन को वाल्व तक ले आने के लिए किसकी जरूरत पड़ेगी आपको? आपको जरूरत पड़ेगी इनलेट मैनिफोल्ड की। ठीक है, अब क्या हुआ, दहन हो गया आपका, स्पार्क वगैरह हो गया। अभी हम लोग देखेंगे क्या होना है आगे। यहाँ पे जल गया धुआं, धुआं जलने के बाद धुएं को बाहर निकालने के लिए वाल्व से, तो बाहर निकल गया, वाल्व से एग्जॉस्ट पाइप तक, आपके साइलेंसर के पाइप तक जो रास्ता जाता है वो क्या कहलाता है आपका? आउटलेट मैनिफोल्ड कहलाता है। मैं उम्मीद करता हूं कि जो मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं वो आप समझ रहे होंगे। ठीक है, ये हो गया भाई मैनिफोल्ड। और क्या बचा हुआ है? अब आपका बचा है, अच्छा पिस्टन में एक सवाल और पूछा जाता है, मैं आपसे बता दूं यहीं पे। ठीक है, ये हो गया मैनिफोल्ड हो गया। अभी फिर हम लोग पिस्टन के नीचे आते हैं। ठीक है, अभी पिस्टन के भाग के बारे में लोग पूछेंगे कि सर स्कर्ट क्या होता है। स्कर्ट जिनको पता हो वो लोग कमेंट करें। ठीक है, स्कर्ट तो सबको पता होगा, जिन्होंने नहीं पढ़ा होगा वो लोग भी जानते होंगे कि स्कर्ट क्या है, तो वो स्कर्ट नहीं कमेंट करना है। मैं अभी बता दे रहा हूँ, यूट्यूब की पॉलिसी नहीं है वो कि आप वो स्कर्ट यहाँ पे कमेंट करें। आपको जो है स्कर्ट बताना है इंजन में कहाँ होता है, आगे हम लोग डिटेल में चर्चा करेंगे जब तो बताएंगे। ठीक है, थोड़ा सा एक चीज देखेंगे आप, ये पिस्टन हो गया, ठीक है, ये सिलेंडर हो गया, ये क्या हो गया आपका पिस्टन हो गया। थोड़ा कलरफुल रहेगा क्योंकि आप लोगों का दिमाग जो है वो रंग बिरंगी चीज़ों पे ज़्यादा जाता है। ये हो गया, ये क्या हो गया, पिस्टन हो गया। ठीक है, यहाँ स्पार्क प्लग लगा हुआ है, यहाँ आपका एक वाल्व लगा है, यहाँ आपका आउटलेट, यहाँ से ईंधन अंदर आ रहा है, यहाँ से धुआं बाहर जा रहा है। ये पूरा कंबशन चैम्बर है, यहाँ पे पूरा जो है वो भरा हुआ है आपका मटेरियल। ये क्या है आपका, यहाँ पे आपकी क्रैंक शाफ्ट वगैरह लगी हुई। अब देखिए जो पिस्टन होता है ना सर, उस पिस्टन में भी एक संरचना लगी होती है, वो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये पिस्टन हुआ, पिस्टन इसमें क्या लगा है, इसमें जब आप ध्यान से देखोगे तो इसको मैं यहाँ पे निकाल रहा हूँ आपके पास आकर के, देखना आप, ये इसमें आप जब ध्यान से देखोगे तो ये क्या लगा हुआ है, पिस्टन रिंग लगी हुई है, रिंग। इसको क्या बोलते हैं हम लोग, पिस्टन रिंग बोलते हैं। ये भी कास्ट आयरन की ही या ब्रिटल मटेरियल की ही बनी होती है। अब इसका काम क्या है, इनका नाम क्या है, इसमें दो तीन रिंग लगी होती है। एक रिंग ये है, एक मैंने आप लोगों को दिखाने के लिए निकाल लिया है। ये देखेंगे यहाँ से चपटी है, ठीक है, ये रिंग है आपकी, यहाँ पे सेट हो जाती है। यहाँ पे सेट हो जाएगी तो दिखेगा नहीं, यहाँ पे ऐसे क्या हो जाएगी, सेट हो जाएगी। तो इसका काम क्या है, पिस्टन रिंग का काम क्या है, मैं आपको बताता हूँ। मैंने कुछ फिगर भी आपके लिए लगाया हुआ है, आप देखेंगे तो शायद आपको अच्छा लगे। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये आपका क्या है, सिलेंडर ब्लॉक है। ये ब्लॉक ऐसे बनता है, ये मल्टी सिलेंडर का है। इसमें देखिए एक दो तीन चार सिलेंडर फिट हो जाएंगे। ये बॉटम वाला पार्ट है, अभी सिलेंडर हेड नहीं लगा हुआ है। और ये क्या है आपके नट बोल्ट लगे हुए हैं, हेड के साथ बाद में कस दिया जाएगा, ठीक है। सारी चीजें इसके अंदर डाल करके पिस्टन वगैरह देखते चलिएगा। ये आपका क्या है, बाहर से ऐसी संरचना दिखेगी। ये जो ऊपर दिख रहा है आपको गोलाकार, ये सिलेंडर है, और जो चारों तरफ दिख रहा है ये फिन लगाई गई है ठंडा करने के लिए। इसके लिए ठंडा करने के लिए, जिससे आपका इंजन क्या हो, ठंडा हो, क्योंकि एयर कूलिंग है, बाइक वाइक का है, ठीक है। बाइक जो है आपका हवा से ठंडा होता है, इसमें रेडिएटर नहीं होता है कि आप पानी डाल दो। चलिए, हाँ मैं आपको दिखाने वाला हूँ, बहुत सारी चीज़ें आपको मैं बताऊंगा। देखिए ये ये आपका क्या है, पिस्टन है, पिस्टन है। पिस्टन में मैंने इसी तरह का रिंग दिखाया ना आपको अभी। तो देखिए पिस्टन में कम से कम तीन रिंग लगी होगी। कभी आप पिस्टन में एक रिंग लगाओगे तो गड़बड़ हो जाएगा, वो एक रिंग नहीं भैया नहीं चलेगा। कोई बोले दो रिंग तो दो रिंग भी नहीं चलेगा, तीन रिंग कम से कम चाहिए। अब देखिए ध्यान से देखिएगा, ये क्या हुआ, पिस्टन हो गया। देखिए एक रिंग जो है यहां ऊपर लगी रहेगी, एक रिंग और लगी रहेगी, और एक रिंग जो है वो और लगी रहेगी। ये क्या है, रिंग है, जो मैं बड़ी खींच रहा हूं वो गोलाकार रिंग, जैसे मैंने आपको दिखाया ना पिस्टन में। मैं आपको आईसी इंजन की सारी चीजें दिखाऊंगा, ठीक है। मेरे पास बहुत सारी चीजें हैं आईसी इंजन की, मैं वर्कशॉप से लेकर के आया हूं। जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे, ये तीन रिंग लगी हुई है, ठीक है। ये यहाँ तक पिस्टन है, इतना बड़ा ही पिस्टन है, ये तीन रिंग लगी है। अब देखिए जो ऊपर की दो रिंग होती है, एक रिंग दो रिंग, इन दो रिंग का नाम अलग है। जो नीचे वाली रिंग है इस रिंग का नाम अलग है। देखिए जो ऊपर दो रिंग लगी हुई है इसको हम लोग बोलते हैं कंप्रेशन रिंग।
कंप्रेशन रिंग दिख रहा है या नहीं? ठीक है, इसको हम लोग मिटा देते हैं। ठीक है, ये क्या है आपका, ये जो ऊपर की दो हैं ये क्या है आपकी कंप्रेशन रिंग है, जो नीचे की है जो वो क्या कहलाती है, ऑयल रिंग कहलाती है। ऑयल रिंग का मतलब तेलीय रिंग। ठीक है, ये क्या है, कंप्रेशन रिंग मतलब क्या है, संपीड़ित रिंग। अब कैसे पहचानोगे आप लोग भूल जाते हो, मुझे ये भी पता है। अच्छा ये बताइए कि ये क्या है, यहाँ पे चार्ज भरा हुआ है, ये क्या करेगा, दबाएगा पिस्टन को, अंदर की तरफ दबाएगा, दबाएगा ना, पिस्टन को धकेलने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पे क्या आएगा, कंप्रेशन आएगा। तो जो ऊपर की दहन कक्ष की तरफ ऊपर की साइड जो रहेगा वो दोनों क्या रहेंगी, कंप्रेशन रिंग रहेंगी। जो नीचे की तरफ रहेगा वो क्या रहेगा, ऑयल रिंग रहेगा। अब देखिए, अब इसकी परिभाषा देखते हैं कि क्या है रिंग। हेडिंग डाल लीजिए, piston ring, piston ring. Piston ring क्या है भाई? पिस्टन रिंग हमने बांटा दो भागों में, कौन कौन सा, ऑयल रिंग, कंप्रेशन रिंग। आपसे कोई पूछे किसका बना होता है तो कास्ट आयरन या ब्रिटल मटेरियल का। ब्रिटल का मतलब होता है भंगुर, कास्ट आयरन या सीआई का मतलब हो गया कास्ट आयरन यानी कि ढलवा लोहा, इतना तो आप लोग समझ ही रहे होंगे। कास्ट आयरन हो गया या ब्रिटल का बना होता है। ये दो प्रकार की होती है, ऑयल रिंग और कंप्रेशन रिंग। अब पिस्टन रिंग के बारे में मैं नहीं लिखवा रहा हूँ, ठीक है, मैंने दिखा दिया है तो आपके दिमाग में होना चाहिए, अगर नहीं है तो लिख लीजिए, अभी मैं बोल रहा हूँ। पिस्टन रिंग, पिस्टन के ऊपर गोलाकार एक परत चढ़ाई जाती है। किस लिए चढ़ाई जाती है पिस्टन रिंग? जिससे आपका पिस्टन क्या हो सके, सुरक्षित हो सके। अच्छा, इतनी बात तो समझ में आ रही है ना कि जब ये पिस्टन सिलेंडर में ऊपर नीचे मोशन कर रहा है, सिलेंडर में फिट हो गया ये, अब ये क्या कर रहा है, ऊपर नीचे मोशन कर रहा है, तो इस पिस्टन में क्या होगा, घिसाव होगा, घिसेगा ये पिस्टन है ना, तो जब घिसेगा तो इसको पिस्टन को घिसने से बचाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसमें रिंग लगा देते हैं। रिंग लग गई। अब रिंग क्या है, थोड़ा सा बढ़ी हुई है, तो जब कभी खराब होगा हमारा तो बस यही तीन ठो रिंग निकाल के हमको रिप्लेस कर देना है, पिस्टन हमारा बचा रहेगा। वैसे बाइक आप कोई रखे होंगे सौ डेढ़ सौ सीसी तक तो एक हज़ार रुपये का आपका पिस्टन मिलेगा और रिंग आपकी सौ डेढ़ सौ रुपये में काम हो जाएगा। तो क्या हो गया आपका, रिंग जो है वो पिस्टन को बचाती है खराब होने से, रबिंग होने से, फ्रिक्शन से। क्या होती है, फ्रिक्शन से जब खराब हो जाती है पिस्टन आपकी, उस घर्षण से पिस्टन को बचाता है ये रिंग। और क्या करता है?
रिंग जो है और क्या करता है, ये तो रिंग के बारे में हमने बता दिया। अब ऑयल रिंग का काम क्या है, देखिए कंप्रेशन रिंग कहाँ पे होती है, ऊपर की तरफ, ऊपर की तरफ। अब ऊपर की तरफ हर बार गलत हो जाएगा, अगर इंजन को आपने उल्टा रखा है तो ऊपर की तरफ थोड़ी होगा, तो इसलिए ऊपर की तरफ, और कोष्टक में लिखिए दहन कक्ष की ओर, दहन कक्ष की ओर, दहन कक्ष की ओर लगी हुई रिंग कंप्रेशन रिंग कहलाती है, कंप्रेशन रिंग कहलाती। ठीक है, इनकी संख्या कम से कम दो होनी चाहिए भाई। कितनी होनी चाहिए? दो कम से कम होनी ही चाहिए। अगर कोई कहे भैया एक ठो कंप्रेशन रिंग लगा दे काम चलेगा, नहीं, आप मानिएगा नहीं कभी। ठीक है, इसका काम क्या होता है कि देखिए ऊपर की तरफ लगी हुई है, ठीक है, एक इधर एक इधर, ये दो रिंग जो दोनों लगी हुई है ऊपर की तरफ लगी कंबशन चैम्बर की। इसका काम ये होता है कि जो यहाँ पे चार्ज भरा हुआ ईंधन आपका आया, वो ईंधन यहाँ से स्लिप करके यहाँ से जगह बना के कहीं यहाँ ना आने पाए, क्रैंक शाफ्ट में ना आने पाए, आपके यहाँ पे सैम्प वाले स्थान पे ना आने पाए, नहीं तो क्या हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि लीक हो जाएगा। तो जब लीक हो जाएगा तो पिस्टन आपका बढ़िया से मूव करेगा ही नहीं। ठीक है, तो क्या काम होता है इसका, इसका कार्य लीक प्रूफ बनाना होता है। ठीक है, किसको, सिलेंडर को, यानी कि आपका जो चार्ज है, ईंधन है, मिक्सचर है फ्यूल का, वो नीचे ना आने पाए, कहाँ पे, इधर साइड। ठीक है, समझ में आ गया। अब आपका क्या है, ऑयल रिंग। ऑयल रिंग क्या करता है आपका, इसकी संख्या कम से कम एक चाहिए, कम से कम एक होनी चाहिए भाई। तो अगर सवाल आपसे सीधे सीधे पूछे कि पिस्टन में कितनी रिंग चाहिए तो आप बोलना तीन, उसके अंदर फिर आपसे जबरदस्ती अंदर घुसे तो आप बोलना कि भैया कंप्रेशन हमको दो कम से कम चाहिए, एक से नहीं। और ऑयल अगर एक है ऑयल रिंग तो भी हमारा काम चल जाएगा। अब ऑयल रिंग का काम क्या होता है कि अब देखिए यहाँ पे क्या भरा होता है आपका, स्नेहक भरा होता है, लुब्रिकेंट। आप लोग जो मोवी ऑयल डलवाते हो डलवाते हो ना बाइक में पेट्रोल के अलावा भी एक फ्यूल डाला जाता है, सर्विसिंग होती है तो वो यहाँ पे आके जमा रहता है। अब वो क्या करता है, यहाँ से स्प्लैश लुब्रिकेशन सिस्टम एक अलग होता है। यहाँ से क्या होता है, जब ये नीचे आएगा क्रैंक शाफ्ट तो यहाँ से ले करके इसको जो है छींटा मारेगा तो यहाँ तक पहुंचेगा ये पूरा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे जो है आपस में रबिंग हो रही है तो लुब्रिकेशन जरूरी होता है। तो जैसे पिस्टन ऊपर चला गया, पिस्टन ऊपर गया तो यहाँ पे आसपास चिपक गया, जब आसपास चिपक गया तो एक रिंग यहाँ पे नीचे लगी होगी, ये क्या होगी, इसको पूरा बढ़िया से पोंछ के साफ करके नीचे गिरा देगी, भैया फिर नीचे जाओ तुम, तुम्हारा काम अभी फिर आएगा, लेकिन अभी हम नीचे आए हैं तो अभी तुम नीचे रहो। तो ये क्या है, ऑयल रिंग का काम है। ऑयल रिंग का काम क्या है, लुब्रिकेशन को यानी कि स्नेहक को क्या करना, साफ करके नीचे की ओर भेजना। समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। चलिए अब क्या देखते हैं हम लोग, कनेक्टिंग रॉड देख लेते हैं भाई, ठीक है। कनेक्टिंग रॉड कितना मिनट का हुआ ये क्लास, 36 मिनट। ज़्यादा क्लास लंबी होगी तो आप लोग देखोगे भी नहीं, पता है, है ना। चलिए अगली क्लास में देखें इसको या अभी कंप्लीट करें। कनेक्टिंग रॉड कर देते हैं, दो ठो तीन ठो और चीज़ें बची हैं, कनेक्टिंग रॉड और क्रैंक शाफ्ट और sump. Connecting rod, connecting rod क्या है, पिस्टन में लगा होता है, ये पिस्टन से जुड़ा होता है। कनेक्टिंग रॉड का नाम क्या है, कनेक्ट करना। किसको किसको कनेक्ट करना, तो पिस्टन को कनेक्ट करना आपके क्रैंक शाफ्ट से। किससे किससे, इसका कार्य पिस्टन को क्रैंक शाफ्ट से जोड़ना होता है। ये किसकी बनी होगी भाई, तो ये बनी रहेगी आपकी मीडियम कार्बन स्टील, यानी कि मध्यम कार्बन इस्पात, मध्यम कार्बन इस्पात की बनी होती है। क्या बनी होती है ये कनेक्टिंग वाली रॉड, ठीक है। या स्टील एलॉय की भी कहीं कहीं आप लोग देखते होंगे, स्टील एलॉय, स्टील एलॉय की भी बनी हो सकती है, यानी कि स्टील के मिक्सचर का, स्टील की ही बनी होगी ये, इसको कास्ट आयरन नहीं बना देना है, ठीक है। तो ये क्या है, पिस्टन रॉड हो गया, सॉरी कनेक्टिंग रॉड हो गया, ठीक है। कनेक्टिंग रॉड, इसका कार्य पिस्टन को क्रैंक शाफ्ट से जोड़ना होता है। अब यहाँ पे समस्या उठेगी सर भाई क्रैंक शाफ्ट क्या है, तो क्रैंक शाफ्ट क्या है, क्रैंक शाफ्ट क्रैंक शाफ्ट क्या है? क्रैंक शाफ्ट कनेक्टिंग रॉड से मोशन को, अब देखिए सबसे पहले गति किसमें होगी, सबसे पहले चलेगा आगे पीछे कौन, आपका पिस्टन चलेगा। इसलिए मैंने बताया था कि पिस्टन पहली कड़ी होती है मोशन पाने की, ठीक है। उसके बाद ये अपनी गति किसको देगा, कनेक्टिंग रॉड को, भैया ले जाओ तुम दो किसको, क्रैंक शाफ्ट को दो। तो अब ये घूमने लगेगा, तो जब ये घूमेगा तो क्या घूमेगी फिर आपकी क्रैंक शाफ्ट। तो ये क्या करता है कि कनेक्टिंग रॉड की रॉड की ऑक्सीलेटरी मोशन या रेसिप्रोकेटिंग मोशन, अलग अलग मोशन हो सकता है, बिल्कुल पॉसिबल है ये भी, ठीक है, गलत नहीं है ये, तो ये कमेंट कोई नहीं करेगा, अगर करेगा तो मैं एक्सप्लेन कर दूंगा उसमें, ठीक है। तो रेसिप्रोकेटिंग मोशन को क्या करता है, सर्कुलर मोशन में यानी कि वृत्ताकार गति में बदलता है और कनेक्टिंग रॉड से मिले गति को किसको प्रदान करता है, कनेक्टिंग रॉड से मिली गति किसको मिली, क्रैंक शाफ्ट। तो क्रैंक शाफ्ट किसको, किसको प्रदान करेगा, क्रैंक को, है ना, क्रैंक को, क्रैंक को देता है। आई बात समझ में? ये क्रैंक शाफ्ट का काम है। अब देखिए मैं आपको एक फिगर दिखा रहा हूं कि कैसे ये लोग काम करते हैं भाई, देखिएगा ध्यान से। देखिए इस फिगर को, ये पिस्टन हो गया सबसे ऊपर आपको दिख रहा है, ठीक है। उसके नीचे क्या है, कनेक्टिंग रॉड है। फिर क्या है, ये क्रैंक शाफ्ट है। क्या है ये, क्रैंक शाफ्ट आपको नीचे दिख रही है, ठीक है। और कोई फिगर हमको ठीक ठाक दिख नहीं रहा है, बहुत सारे लगाए तो थे शायद, बट चलिए कोई नहीं, ठीक है, वही वही बार बार आ रहे हैं, ठीक है। चलिए ये क्या है, इस टाइप से संरचना होती है। तो अब पिस्टन ऊपर नीचे होगा तो क्या होगा, इसकी संरचना ऐसी बनी ही है क्रैंक शाफ्ट की कि इसके ऊपर नीचे होने से आपका क्या होगा, ये गोलाकार घूमने लगेगा, है ना।
ठीक है, अब क्या बचा आपका? अच्छा, एक सवाल आपसे पूछा जाता है कि भाई पिस्टन हो गया, कनेक्टिंग रॉड हो गया, पिस्टन को कनेक्टिंग रॉड से आप जोड़ोगे कैसे? ये पिस्टन है, ये पिस्टन है, कनेक्टिंग रॉड भी है मेरे पास, बट अभी यहाँ पे नहीं है, मैं लेकर के आऊंगा आपको अगले दिन दिखाऊंगा। ये यहाँ पे होल बना हुआ है। अब इस होल से क्या जुड़ेगी आपकी? कनेक्टिंग रॉड जुड़ेगी। इस होल से कनेक्टिंग रॉड को जोड़ना है, तो कनेक्टिंग रॉड को जोड़ने के लिए एक पिन यहाँ पे डाली जाएगी। एक कनेक्टिंग रॉड यहाँ पे ऐसे फंसाएंगे हम लोग, और फंसाने के बाद इसमें एक स्लॉट डाल देंगे, पिन डाल देंगे। उस पिन का नाम होता है गजन पिन। गजन पिन क्या बोलते हैं उसको? गजन पिन। गजनी नहीं लिखिएगा, गजन पिन। गजन पिन का काम क्या होता है? पिस्टन को कनेक्टिंग रॉड से जोड़ना, रॉड से जोड़ना, ठीक है। उसके बाद क्रैंक पिन का काम क्या होता है? कनेक्टिंग रॉड को क्रैंक शाफ्ट से जोड़ना। कनेक्टिंग रॉड को क्रैंक शाफ्ट से जोड़ना, कौन जोड़ रहा है? क्रैंक पिन। पिस्टन को कनेक्टिंग रॉड से जोड़ना, कौन जोड़ रहा है यहाँ पे? गजन पिन। कनेक्टिंग रॉड को क्रैंक शाफ्ट से जोड़ना, कौन जोड़ रहा है? क्रैंक पिन। ध्यान रखिएगा इस बात को, ये बहुत पूछा जाता है क्योंकि बहुत छोटा सा डिफरेंस है ये। क्रैंक पिन ये क्या करता है? कनेक्टिंग रॉड को किससे जोड़ता है भाई? क्रैंक शाफ्ट से जोड़ना। ये सब नोट पॉइंट डाल के आप लिखते रहिएगा। अब क्या बचा है आपका? ठीक है, क्रैंक केस क्या होता है? ये आप देख रहे हैं कि अपना अलग से ही बना हुआ है। ये क्रैंक है, ये क्या है? ये क्रैंक है। तो केस का मतलब क्या होता है? मोबाइल का केस बोलते हैं ना, केस कवर, तो मतलब मोबाइल का कवर, उसको हम लोग केस बोलते हैं। आप लोग फ्लिपकार्ट अमेजोन पे जब सर्च करोगे तो वहाँ पे केस लिखा रहेगा, लिखा रहेगा ट्रांसपेरेंट पेरेंट केस, केस लिखा रहेगा आपका, ब्लैक एंड व्हाइट केस लिखा रहेगा, अगर कोई स्टिकर है तो स्टिकर का केस लिखा रहेगा, लिखा रहता है ना। तो ये क्या है? इसका कवर है, इसको ढक के रखता है। लेकिन इसी केस में जो है वो संप रहता है, ये लुब्रिकेंट भरा होता है। तो ठीक है, क्रैंक केस क्या होता है? कवर होता है क्रैंक का, केस होता है, आप ऐसे समझ के रखिएगा। बाकी इसमें जो है लगभग लगभग सारी चीजें हो, हो चुकी हैं। प्लग हमने नहीं बताया है, प्लग हमने क्या किया है आपको नहीं बताया है। देखिए प्लग, प्लग कहाँ रहेगा? यहाँ पे या तो प्लग रहेगा या तो इंजेक्टर रहेगा। अब पिछली क्लास आप लोगों ने देखा होगा तो मैंने बढ़िया से बताया था, मेरी हर एक बात को आप लोग सुनिएगा, सब आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके पहले भी मैं जो पढ़ाता था, जहाँ भी पढ़ाता था उनको पता है, जिन भी ट्रेड को मैंने पढ़ाया है, जो मैं बोल रहा हूँ वो सब आपकी परीक्षा में आएगा, एक एक शब्द। तो वीडियो को रोक रोक करके बार बार देखिएगा। स्पार्क प्लग जहां लगेगा वो पेट्रोल से चलेगी गाड़ी, फ्यूल इंजेक्टर जहां लगेगा वो डीजल से चलेगी। तो प्लग और इंजेक्टर हम लोग दोनों देखते हैं।
प्लग। प्लग कहाँ रखती है? पेट्रोल इंजन में। ये नोट पॉइंट में आप लिख लोगे तो यहाँ तक दिख रहा है, ठीक है, इसके नीचे नहीं दिखेगा, है ना, ठीक है ठीक है। पेट्रोल इंजन में ये लगता है। ये क्या करता है? स्पार्क देता है। किस लिए? ईंधन को जलाने के लिए, जलाने के लिए, ठीक है। अब स्पार्क कैसे बनेगा? जब थोड़ा सा गैप होगा, करंट यहां से यहां तक अगर जा रहा है, अगर आप सीधा तार जोड़ दोगे तो भाई चिंगारी निकलेगी ही नहीं, और चिंगारी चाहिए, अंदर तो भरा हुआ है क्या? पेट्रोल, और उसको चाहिए चिंगारी जलने के लिए, पिछली क्लास में मैंने बताया था। तो क्या होगा, आपको हल्का सा चिंगारी देनी पड़ेगी। तो चिंगारी आप कैसे देंगे? हल्का सा गैप बनाएंगे ना, तो जब करंट यहां से यहां जंप करके उछल के जाएगा तो वही हमको हवा जो है वो आयनीकृत कर देता है हवा को, और वहां पे स्पार्क दिखता है। तो वहां पे आपको कुछ ना कुछ गैप रखना है, तो वो कितना रहेगा? Point six M M plus two two M M ऊपर नीचे, ठीक है, चार से आठ एम एम कह सकते हैं, बस एग्जैक्ट जो वैल्यू होगी वो पॉइंट सिक्स एम एम होती है। ये क्या होता है? प्लग होता है। फ्यूल इंजेक्टर ये क्या होता है? डीजल इंजन में होता है। देखिए ये फ्यूल इंजेक्टर को हम लोग वाल्व भी बोलते हैं। वाल्व क्यों बोलते हैं? वाल्व का मतलब होता है द्वार, और फ्यूल इंजेक्टर क्या होता है? अगर फ्यूल इंजेक्टर यहाँ लग गया तो हवा पहले आएगी, यहाँ पे सिर्फ हवा रहेगी, कंप्रेशन इग्निशन इंजन हो गया ना, कल मैंने बताया था कि कंप्रेस करना है, तो पहले हवा आई, हवा को हमने खूब कंप्रेस किया, हवा गर्म हो गई, तो हमने एक बूंद जो है छिड़क दिया धीरे से, क्या? डीजल, और आग लग गई। यही काम होता है। तो जब आपका यहाँ पे इंजेक्टर लगा रहेगा तो यहाँ पे क्या होगा, आपका छिड़काव करना है, तो छिड़काव क्या होगा, यहाँ से यहाँ तक द्वार बना रहेगा, रास्ता बना रहेगा, तो एक वाल्व ये भी हो जाएगा। तो पूछेगा, क्या पूछेगा भाई कि डीजल इंजन में कितने वाल्व, तो लोग टिक मार के आएंगे कि भैया दो वाल्व, एक आउटलेट एक इनलेट। तो डीजल में ये तीसरा वाल्व क्या होता है? फ्यूल इंजेक्टर होता है, ये भी एक द्वार ही होता है, ठीक है। तो डीजल इंजन, इसका काम क्या होता है? डीजल का छिड़काव, यहाँ तक नहीं दिख रहा है ना, चलिए डीजल का छिड़काव मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, आपको बोल रहा हूँ डीजल का छिड़काव, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, अगर होगी तो आप लोग बता देना, मैं आगे करवा दूंगा, ठीक है। और क्या बचा हुआ है? हाँ, एक बात मैं आपको बताना भूल गया, जो वाल्व होते हैं, दोनों वाल्व, ये दोनों वाल्व हमने मंगा के रखे हुए हैं, ये वाल्व है, ये क्या है? ये वाल्व है, ये क्या है? गोलाकार है, है ना गोलाकार। देखिए एक वाल्व लगेगा यहाँ, एक वाल्व लगेगा यहाँ।
ठीक है, ये वाल्व हो गया। अब मैं एक इंटरव्यू में गया था, ठीक है, mechanical का इंटरव्यू था, तो उसमें मुझसे पूछा गया था कि जो वाल्व होता है उसमें कौन सा बड़ा कौन सा छोटा होता है। तो अब ऐसे आप देखोगे तो ये बराबर है, बराबर है एकदम। तो मुझे उस टाइम नहीं पता था, मुझे तो लगा यार बराबर ही होता होगा, तो मैंने बराबर बता के आ गया मैं। तो देखिए, एक ठो छोटा है तो बड़ा है, एक ठो क्या है, छोटा है तो बड़ा है, इधर वाला क्या है, बड़ा है, इसका डाया बड़ा है, बड़ा है क्या, ये ये वाला बड़ा है, ये डाया बड़ा है, ये जो बना हुआ है ये बड़ा है। तो कैसे जानेंगे आप कि कौन सा वाला बड़ा कौन सा छोटा, ये पूछा जाता है सवाल। तो याद कैसे करना है, खाने के लिए बड़ा है और निकालने के लिए छोटा डाया, है ना, समझ रहे हो। तो क्या है आपको, जो इनलेट होगा, जहां से खा रहे हो, जहां से अंदर ले रहे हो, वो क्या होगा, बड़ा होगा, यानी कि मुंह का छेद क्या है, बड़ा है। तो ये क्या हो जाएगा, ये इनलेट वाल्व भैया क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। इनलेट वाल्व का डायमीटर क्या होता है, सदैव बड़ा होता है। और आउटलेट, खाया निकाल दिया, तो निकालने वाला छोटा डाया, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एग्जिट वाल्व हो जाएगा, यानी कि आउटलेट वाल्व हो जाएगा। बाकी मैंने ये संरचना आपको बता दी है। अगली क्लास में हम लोग क्या देखेंगे, आ, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स देख लेंगे। जैसे अभी स्ट्रोक के बारे में आपको नहीं पता है, टीडीसी बीडीसी मैंने नहीं बताया है, ऊपर वाला टॉप होता है, नीचे वाला बीडीसी होता है, है ना। ये सारी चीज़ें कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हम लोग देख लेंगे। फिर हम लोग क्या देखेंगे, डीजल इंजन कैसे काम करता है, पेट्रोल इंजन कैसे काम करता है, टू स्ट्रोक कैसे काम करता है, फोर स्ट्रोक कैसे काम करता है, ठीक है, कैम सॉफ्ट वगैरह कैसे होती हैं, कैसे ऑपरेट होती हैं, फ्लाईव्हील का एक टर्म आता है, वो अभी हमने इसे यहाँ पे नहीं बताया, हमने सिर्फ अंदर अंदर का पार्ट बताया है, ठीक है। इसके बाहर हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे तो अगली क्लास में हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो बस ये क्लास यहीं तक थी। अगर एंजॉय किया हो आपने तो बस अभी बोल रहे हैं, वीडियो को लाइक कर देना आप लोग, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करना। ग्रुप में अगर आप लोग शेयर करोगे, हर जगह भेजोगे, अप्रिशिएट करोगे अगर आप लोग, तो ये क्लासें कंप्लीट मैं करवा दूंगा और किसी का कोर्स लेने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, ठीक है। सब कुछ यहाँ से कवर हो जाएगा। नोट्स चाहिए तो वो भी मैं करवा दूंगा, लेकिन पहले अगर क्लास कंप्लीट होती है तो, ठीक है। Thank you, पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, जय हिंद।